विचार जल की तरह है, आप उसमें गंदगी मिला दो तो वह नाला बन जाएगा, अगर उसमें सुगन मिला दो तो वह गंगा जल बन जाएगा किसने कहा रिष्टे मुफ्ट मिलते हैं, मुफ्ट तो हवा भी नहीं मिलती है, एक सांस भी तव आती है, जब एक सांस छोड़ी जाती है पानी कितना भी गरम कर लें, लेकिन थोड़ी देरवाद वह सीतल हो जाता है, इसी परकार हम कितने भी गुस्से में, डर में, असांती में रह लें, थोड़ी देरवाद सांती, निर्भे और परसंता में आ जाते हैं, क्योंकि यही हमारा मूल सभवाव है दूसरों को दुखी देखकर, अगर तुम्हें भी दुख होता है, तो समझ लो, इस्वर ने आपको इंसान बना कर कोई गल्ती नहीं की है दीपक कभी बोलता नहीं, बल्कि उसका परकास परिच्चे देता है, ठीक उसी परकार, आप अपने बारे में कुछ भी ना बोलो, बस अच्चे करम करते रहिए, आपके करम ही आपका परिच्चे देंगे ताकत आवाज में नहीं, खुद के विचारों में रखो, क्योंकि फसल बारिस से होती है, बार से नहीं, रिष्टे परकरार रखने की सिर्फ एक ही सर्थ है, भावना देखें सम्भावना नहीं भाग्यसाली वह नहीं होते, जिने सब कुछ अच्छा मिलता है, बलकि वह होते हैं, जिने जो मिलता है, वे उसे अच्छा बना लेते हैं जो व्यक्ति अपने कदमों की काबिलेत पर विश्वास रखता है, वही अक्सर अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं पहाड पर चाड़ने पर हमको यह सीखने को मिलता है, कि जब मुच्छा उठना हो तो जुकना तो पड़ता ही है यह सख है कि जब तक हम अपनी खुश्यों के लिए औरों पर निर्बर रहेंगे, तब तक हमें खुश्या नहीं मिल सकती हैं कि जब तक है कि जब टो जाए कि जब माता है रहीं मिल सकता है यह जब तक है यह झाल झाल